Hello my dear students, आज हम लोग mirror formula पढ़ेंगे। इसके पहले हम लोग focal length और रेडियस ऑफ कर्वेचर के बीच रिलेशन देख चुके थे। mirror formula का मतलब image distance, object distance और focal length के बीच रिलेशन निकालना है। किसके लिए? spherical mirror के लिए। पहले भी हम बता चुके हैं spherical mirror मतलब हम दोनों मिरर का बात लेकर चलेंगे, कॉन्वेक्स और कॉन्केव दोनों का हम दोनों के लिए रिजल्ट निकालेंगे। तो वीडियो को फटाफट कर दीजिए लाइक। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए और Instagram पर भी आप हमको फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। स्टार्ट करते हैं relation between focal length, radius of focal length, object distance और image distance के बीच में रिलेशन। तो मान लिया जाए कि MN एक spherical mirror है, ये MN, तो इधर ये आपका कॉन्वेक्स है और यह मिरर क्या है, कनकेव है। कनकेव मतलब इधर रिफ्लेक्टिंग सरफेस है, इसमें रिफ्लेक्टिंग सरफेस जो है away from the centre of curvature है। तो इसको भी हम लोग MN ही spherical mirror लिए हैं, MN, और इसका पोल P है, फोकस F है, सेंटर ऑफ कर्वेचर C है। दोनों के लिए pole P, centre of curvature C और फोकस F है। अब क्या है कि image distance और object distance के बीच रिलेशन निकालना है तो एक ऑब्जेक्ट होना चाहिए और उसका इमेज बनना चाहिए। तो एक पॉइंट ऑब्जेक्ट O हम लोग इसके प्रिंसिपल एक्सिस पर ले लेते हैं, O point object. अब जैसे ही ये ऑब्जेक्ट है तो इससे बहुत सारी प्रकाश किरणें चलेगी। अगर एक ये पोल पर आती है तो चूंकि ये पोल पर सेंटर ऑफ कर्वेचर के लाइन पर है, मतलब पोल पर नॉर्मली गिर रहा है, तो ये इसी लाइन में आपका क्या हो जाएगा, रिफ्लेक्ट हो जाएगा। ये गया और इसी लाइन पर क्या होगा, रिफ्लेक्ट हो जाएगा। मतलब इसको पीछे बढ़ाएंगे तो सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास करेगा। खैर आप इमेज ट्रेसिंग में देख चुके होंगे। यहाँ O से हमने एक रे मिरर पर भेज दिया जिसको कि OA कह दिए। अब यहाँ पर रिफ्लेक्शन को समझने के लिए हमको नॉर्मल ड्रॉन करना पड़ेगा। नॉर्मल के लिए हम लोग सिंपल सेंटर ऑफ कर्वेचर से इसको मिलाते हैं, सेंटर ऑफ कर्वेचर से मिला दिया। अब क्या है कि ये एंगल ऑफ इंसिडेंट हो गया आई। अब यहाँ पर रिफ्लेक्शन होगा, रिफ्लेक्शन होगा तो उतना ही एंगल बनाते हुए नॉर्मल के साथ ये कुछ ऐसा निकल जाएगा, जिसको कि पीछे की ओर बढ़ाएंगे, पीछे की ओर तो कुछ यहाँ से आता हुआ प्रतीत होगा। और यह क्या है, यही इमेज बना ऑब्जेक्ट का O dash, इसको O dash कहती है। सेम इसी में हम लोग लेते हैं concave mirror में भी कि एक O object है, इससे बहुत सारी प्रकाश किरणें जाएगी, एक आपका प्रिंसिपल एक्सिस पर भी जाएगा जो कि टकराकर, पोल से टकराकर रिफ्लेक्ट होकर उसी पर आपका रिट्रेस होगा, मतलब वापस आ जाएगा।
खैर, एक और रे लेते हैं जो कि किस पॉइंट पर जाकर इंसिडेंट होता है, ए पॉइंट पर। इस पॉइंट को हमने कह दिया ए। सेंटर ऑफ कर्वेचर और कहीं यहाँ दिखा देते हैं। तो यहाँ पर नॉर्मल के लिए हम लोगों को ए पॉइंट पर नॉर्मल की ज़रूरत होगी रिफ्लेक्शन को समझने के लिए, तो सेंटर ऑफ कर्वेचर से उसको मिला दिए। तो यह एंगल ऑफ इंसिडेंट हुआ जिसको आई कहेंगे। अब यहाँ रिफ्लेक्शन होगा, उतना ही एंगल बनाते हुए ये ऐसे निकलेगा। फोकस और इधर थोड़ा दिखा देते हैं, और ये हो गया मेरा इमेज ओ डैश। अब ये आई एंगल है तो यह भी आई होगा लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन से। अब क्या है कि यहाँ पर एंगल हम लोग दिखा देते हैं, ये अल्फा ऑब्जेक्ट के लिए प्रिंसिपल एक्सिस से बना रहा है, ये बीटा और यह एंगल गामा। इसी तरह से ऑब्जेक्ट के लिए यहाँ हम लोग अल्फा दिखाए और इमेज के लिए बीटा एंगल रखे और सेंटर ऑफ कर्वेचर पर कितना एंगल दिखाए, गामा दिखाए। एक चीज़ समझने वाली बात है कि यह आई तो यह भी आई, और यह अपोजिट एंगल से यहाँ पर का भी एंगल कितना हो जाएगा, आई हो जाएगा। तो आपको दिख रहा होगा कि OAC एक ट्रायंगल है, OAC एक ट्रायंगल है जिसमें आई जो है आपका एक्सटीरियर एंगल है। तो exterior angle sum of two opposite interior angle होता है। तो I is equal to, इसमें हम लोग चर्चा कर रहे हैं, I equal to क्या लिखेंगे, अल्फा प्लस गामा, नंबर 1। फिर से वही कंसेप्ट लगाएंगे किस ट्रायंगल में, इन ट्रायंगल AO-C। इसके पहले हम लोग किस में चर्चा किए थे, इन ट्रायंगल OAC। लिख देते हैं इन ट्रायंगल OAC, OAC में ये लिखे थे। नाउ अब किस ट्रायंगल में, आपका ट्रायंगल लेकर चलते हैं AO-C, in triangle AO-C। अब ये बीटा जो है एक्सटीरियर एंगल है, तो beta equal to I plus gamma होगा, beta is equal to I plus gamma होगा।
ये नंबर 2। अब इसमें आई का वैल्यू रखेंगे फ्रॉम फर्स्ट, तो क्या होगा, बीटा is equal to आई का मतलब अल्फा प्लस गामा, तो अल्फा प्लस क्या हो जाएगा 2 गामा, जिसको कि अगर इधर लाएंगे तो लिख सकते हैं 2 gamma is equal to beta minus alpha, ये लिख दिया। अब गामा का वैल्यू रखेंगे तो angle equal to arc by radius. जब रिलेशन focal length और रेडियस ऑफ कर्वेचर देख रहे थे तो उसमें भी हम लोग इसी कंसेप्ट का यूज किए थे कि एंगल इक्वल टू ये चाप बटा त्रिज्या अर्क बाई रेडियस, तो ये 2 और गामा का मतलब क्या होगा AP by PC। Beta, beta का मतलब क्या होगा, बीटा यहाँ एंगल बन रहा है तो इसके लिए अर्क यही AP होगा और by PO dash minus alpha का मतलब AP, alpha यहाँ बन रहा है इसके लिए arc AP by PO, by PO। AP AP ऊपर कैंसिल होगा, कॉमन लेकर इधर कैंसिल करा सकते हैं, 2 बाई PC, PC आपका रेडियस ऑफ कर्वेचर है और ये इंसिडेंट रे के डायरेक्शन में डिस्टेंस ले रहे हैं तो plus R is equal to AP cancel ही है 1 बाई PO dash, ये image distance है जो कि आपका इंसिडेंट रे के डायरेक्शन में है तो ये भी पॉजिटिव में लिखाएगा, V minus 1 by PO, PO जो कि इंसिडेंट रे के अपोजिट है तो इसको लिखेंगे image distance sorry object distance, जिसको माइनस you लिखेंगे। PO opposite है इंसिडेंट रे, रे आ रहा है लेफ्ट टू राइट लेकिन PO distance आप ले रहे हैं राइट टू लेफ्ट, तो ये माइनस माइनस प्लस होगा, तो 2 बाई are को हम लोग ऐसे लिख सकते हैं 1 बाई are by 2, जिसका मतलब 1 बाई एफ हुआ और ये क्या हुआ 1 by V plus 1 by U। तो ये हम लोगों ने देखा किसमें, convex mirror में। आगे देखते हैं concave mirror में। concave mirror में भी वही बात हम लोग करेंगे, दो ट्रायंगल लेकर चलते हैं। पहला ट्रायंगल दिख रहा होगा OAC, in triangle OAC क्या होगा, gamma equal to alpha plus I, ये नंबर 1, और in triangle O dash AC, in triangle O dash AC, O dash AC, तो बीटा इक्वल टू क्या लिखेंगे, बीटा एक्सटीरियर एंगल है तो गामा प्लस आई, अब देखिए तो आई का वैल्यू इसमें रखेंगे तो I equal to क्या होगा, गामा माइनस अल्फा। तो यहाँ रखेंगे फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकेंड कह लीजिए, तो beta is equal to gamma. अब आई का मतलब हुआ गामा माइनस अल्फा, तो ये होगा 2 गामा, गामा पहले से था प्लस गामा माइनस अल्फा। तो इधर लाएंगे अल्फा को, तो beta plus alpha is equal to 2 gamma. अब बीटा और अल्फा का वैल्यू हम लोग रखते हैं, यहाँ रखते हैं आगे। बीटा का वैल्यू रखेंगे तो बीटा कितना होगा, AP by आपका PO dash, beta equal to angle equal to arc by radius और is equal to sorry plus alpha. Alpha कितना होगा, अल्फा होगा AP by PO, AP by PO, alpha का वैल्यू रखे, और 2 गामा, तो 2 और गामा का मतलब कितना होगा, angle equal to arc, arc का मतलब AP और रेडियस का मतलब PC, तो 2 AP by PC। AP ऊपर से कैंसिल होगा तो 1 by PO dash, PO dash का मतलब image distance, PO dash का मतलब image distance, जिसको कि लिखेंगे कितना, minus B plus 1 by PO, PO का मतलब object distance, object distance को कितना लिखेंगे, माइनस you. क्यों माइनस लिख रहे हैं, क्योंकि इंसिडेंट रे के अपोजिट है। Is equal to 2 by PC, PC का मतलब रेडियस ऑफ कर्वेचर, जिसको कितना लिखेंगे, माइनस are. अब दोनों तरफ से माइनस कैंसिल होगा तो क्या लिखाएगा, 1 by V plus 1 by U, 1 by V plus 1 by U और 1 बाई are by 2, जिसको कि हम लोग कितना लिखेंगे, 1 बाई are by 2 को 1 बाई एफ, चूंकि F equal to R by 2 पिछले क्लास में बताए थे, पिछले वीडियो में बताए थे। तो क्या हुआ कि आप देख रहे हैं दोनों मिरर के लिए यह फॉर्मूला आपका आया। तो इसी को हम लोग क्या कहते हैं, mirror formula कहते हैं, जो कि दोनों कॉन्वेक्स और कनकेव दोनों मिरर के लिए लागू है। तो होप सो कि आप इसको समझ गए होंगे। आप एक बार फिर से इसको आप रिपीट कीजिए, देखिए, ध्यान दीजिए, अगर दिक्कत है तो आप कमेंट कीजिएगा, फिर हम आपका सॉल्यूशन करेंगे। तो thank you, video को अंत तक देखा कीजिएगा।